नमस्कार दोस्तों, InFocus Civil Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, RO/ARO 2022 की वैकेंसी दिसंबर माह में इसका नोटिफिकेशन आने की संभावना है और इसी के साथ साथ एक और संभावना बनती है जो कि जो पेट 2022 होना है उसके आधार पे नेक्स्ट ईयर LOWER PCS की अच्छी खासी वैकेंसीज आने की संभावना बन रही है। अब इसको लेके बच्चों में काफ़ी एक कन्फ्यूजन है, जो कि हमारे जो कई सारे वीडियोस के कमेंट बॉक्स में हमें कई सारे कमेंट्स ऐसे मिले जो कि लोअर वर्सेस आरओ की अवधारणा पे बेस्ड थे कि वो लोअर पे फोकस करें या आरओ पे फोकस करें। LOWER PCS भी अच्छी पोस्ट है, आरओ की भी अच्छी पोस्ट है, इन दोनों में से किस में फोकस करें। और साथ ही वो ये भी जानना चाहते थे कि कौन सा पद ज़्यादा बेहतर है। तो देखिए, यहाँ पे जो कन्फ्यूजन है वो दो चीज़ों को लेके है। पहली बात कि वो किस पर फोकस करें, यानी किसकी पढ़ाई पर ध्यान दें। दूसरी बात कि इन दोनों में से कौन सा पद जो है वो ज़्यादा अच्छा है उनके लिए, इसको समझना है। तो आज हम इसी आज हम इस वीडियो में इन्हीं दोनों मुद्दों पर बात कर रहे होंगे। सबसे पहली बात अगर देखें कि जो इसका सिलेबस है, तो देखिए इसमें क्या है कि जो LOWER PCS का आपका जो पद है, LOWER PCS में जो भी सिलेबस है, LOWER PCS में क्या है कि मेंस होगा आपका, प्री जो है वो दरअसल पेट के ही आधार पे आपका चयन हो जाएगा मेंस के लिए। अगर आपके पे, पेट परीक्षा में, पेट 2022 में अगर तकरीबन आपके 90 परसेंटाइल के ऊपर बन रहे हैं तो ही आप ये मान के चलिए कि आप LOWER PCS के लिए एलिजिबल होंगे, उससे कम पर एलिजिबल नहीं होंगे। इसलिए पेट परीक्षा के लिए ताबड़तोड़ तरीके से मेहनत कीजिए जो भी समय आपके पास बचा हुआ है। अब देखिए, LOWER PCS में जब आप देते हैं तो LOWER PCS का जो मेंस होगा उसमें क्या होता है कि दो सब्जेक्ट हैं, एक जीएस है और एक हिंदी है, यही दोनों पूछा जाता है, 100 नंबर का पूछा जाता है। 100 नंबर में देखिए जीएस जो है वो 60 नंबर की आती है। उस जीएस में अगर बात करें तो जीएस में सारा पोर्शन जो है वो सेम आरओ वाला है, जो कि आपको आरओ के प्री और मेंस में मिलने वाला है। इसलिए इन दोनों में कोई ऐसी कंफ्यूजन आपको होनी ही नहीं चाहिए तैयारी को लेके कि हम तैयारी किसकी पहले करें। आप अगर आरओ की तैयारी करते हैं तो लोअर की तैयारी अपने आप हो जाएगी, क्योंकि लोअर का रास्ता जो है वो आरओ से होकर ही गुजरेगा। उसका कारण ये है कि जो आपकी आरओ की तैयारी है, आरओ की तैयारी में आरओ की परीक्षा जो है वो यूपीपीएससी लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित की जाती है। उसमें कठिनाई का, प्रश्नों की कठिनाई का स्तर थोड़ा सा ज़्यादा रहता है as compare to lower PCS. और LOWER PCS जो है वो आपकी यूपी ट्रिपल एससी द्वारा अब ली जा रही है परीक्षा, तो इसलिए वहाँ पे प्रश्नों का कठिनाई का स्तर भी कम रहेगा। दूसरी बात कि जीएस का वेटेज भी वहाँ पर एक तरह से देखें तो कम है। यहाँ पर आपको ये 60 नंबर की मिल रही है और 2 घंटे का पेपर होगा, ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कि आप जीएस के तो सारे पोर्शन आ ही रहे हैं, क्या डिफरेंस है तो वो मैं आपको बता दूं। एक डिफरेंस होता है कंप्यूटर का।
एक जो मेजर डिफरेंस जीएस में आता है वो कंप्यूटर का आता है और दूसरा आता है जो मैथ्स का पोर्शन है। मैथ्स आती है 10 नंबर की और कंप्यूटर भी आपका आता है 5 नंबर का कंप्यूटर आता है और 10 नंबर की मैथ्स आती है। ठीक है, अब समझिए कि यहाँ पर लोअर पीसीएस के लिए कुछ भी आपको अतिरिक्त पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि जब आप आरओ की तैयारी कर रहे होंगे तो आरओ मेंस में आपको कंप्यूटर वहां पर भी 10 नंबर का पूछा ही जाता है, जिसके लिए आपको ठीक-ठाक पढ़ना होगा। तो जब आप उस 10 नंबर को पढ़ेंगे तो उसके साथ में आपको यहाँ के कंप्यूटर के 5 नंबर की तैयारी आसानी से हो जाएगी। दूसरी बात कि जो मैथ्स है, मैथ्स में जो भी 5 चैप्टर्स आने हैं वो सारे के सारे वही वाले हैं जो कि आप पेट परीक्षा के लिए पढ़ेंगे, तो वहाँ पर भी आपको कुछ भी अतिरिक्त लोअर पीसीएस के लिए नहीं पढ़ना है। दूसरी बात की जो तालिका की व्याख्या विश्लेषण आती है तो ये भी आप पेट परीक्षा में पढ़ेंगे ही। तो एक तरह से आप मान के चलिए जीएस के पोर्शन में आपको कुछ भी अतिरिक्त नहीं पढ़ना है लोअर पीसीएस के लिए, अगर आप आरओ की तैयारी कर रहे हैं तो। फिर अब बात करते हैं हिंदी की। तो हिंदी में देखिए जो लोअर पीसीएस का सिलेबस है वो ये है कि एक तो अपठित हिंदी गद्यांश आता है जो कि आरओ की परीक्षा में भी मेंस में आता है। उसके बाद देखिए पत्र लेखन आता है, वो भी जो है पत्र लेखन से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। यहाँ पे ये सारा ऑब्जेक्टिव में पूछा जाएगा, लेकिन वहाँ पे हम लोग सब्जेक्टिव में पूछा जाता है आरओ में। सब्जेक्टिव ज़्यादा टफ हो जाता है और उसको जब हम लोग समझ लेंगे सब्जेक्टिव का तो ऑब्जेक्टिव हमारा वैसे भी आसानी से तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पे पत्र लेखन वाला भी 10 नंबर वो भी आपका हो जाएगा। तो 10 नंबर आपका गद्यांश आरओ से ही, आरओ की ही तैयारी से हो जाएगा। 10 नंबर का जो पत्र लेखन है वो भी आरओ की ही तैयारी से कंप्लीट हो जाएगा। बचा 20 नंबर की हिंदी, उसमें देखिए क्या क्या है, तो विलोम शब्द, पर्यायवाची वाक्यांशों के लिए एक शब्द, मुहावरे, अब शुद्ध अशुद्ध और हिंदी से अंग्रेजी, हिंदी अंग्रेजी से हिंदी अनुवाद, ये सारी पांचों छहों चीज़ें, ये सब कुछ आरओ मेंस की परीक्षा में आप लोग तैयार करेंगे। काफ़ी सारी चीज़ें आरओ की प्री परीक्षा के लिए आप लोग तैयार करेंगे और जो कुछ एक चीज़ें बची रहेंगी वो आरओ की मेंस परीक्षा में आप लोग तैयार करेंगे उसको। ठीक है, तो हिंदी में भी आपको कुछ अतिरिक्त तनाव नहीं लेना है। केवल 2 या 3 टॉपिक हैं जो कि हिंदी में आपको अलग से पढ़ने हैं, वो है संधि और एक जेंडर वाला आता है, लिंग वाला, और तीसरा है संस्कृत भिन्नार्थक शब्द। ठीक है, ये एक एक दो दो नंबर का पोर्शन है जिसको आपको लोअर पीसेस में अलग से पढ़ना है। तो आप ये समझ लीजिए कि तैयारी के लिहाज से आप किस पर फोकस्ड हो के तैयारी करें। जो ये प्रश्न का माहौल अगर आपके मन में, दिमाग में आ रहा है तो आप इसको बिल्कुल क्लियर कर दीजिए। आप अगर आरओ की तैयारी करते हैं तो ये गारंटीड है कि आपकी लोअर पीसीएस की तैयारी बहुत बेहतरीन हो जाएगी। और एक बात मैं आपको और कह दूं कि आप अगर केवल लोअर पीसीएस की ही तैयारी करते हैं, आप चाहते हैं कि हम बिल्कुल भी डिस्ट्रैक्ट ना हो, केवल लोअर पीसीएस की ही तैयारी करना चाहते हैं, तो भी ये संभावना है कि जो आरओ की तैयारी कर रहा है वो शायद आपको मात दे दे, वो आगे निकल जाए, क्योंकि वो एक ज़्यादा अच्छी तैयारी करके चल रहा होगा, वो ज़्यादा अच्छे स्टैंडर्ड्स की बुक्स फॉलो कर रहा होगा।
तो इसलिए तैयारी के स्तर पे आप कोई कंफ्यूजन ना रखिए, आप आरओ की तैयारी कीजिए। जब लोअर पीसीएस, अभी देखिए लोअर पीसीएस का ये भी नहीं क्लियर है क्योंकि कब एग्जाम होगा, कब फॉर्म आएगा, ये सब कुछ नहीं क्लियर है। वही आरओ का एक सामान्य स्थिति बन चुकी है कि दिसंबर में हमें नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। अब देखिए जो इसका लोअर पीसीएस अभी जैसे पेट हो रहा है, 15-16 अक्टूबर पेट होगा, उसके ये मान के चलिए 3 महीना लगभग जो है उसमें लग सकता है उसका रिजल्ट आने में। पिछली बार की तरह एक महीने में आना इस बार मुश्किल है क्योंकि इस बार लोगों की संख्या बहुत ज़्यादा है, अभ्यर्थियों की संख्या बहुत ज़्यादा है, कॉपी चेक करने में टाइम लगता है। तो इसलिए आप ये मान के चलिए कि 2 से 3 महीना लग जाएगा उसमें पेट का रिजल्ट आने में। उसके बाद जाके वो घोषित करेंगे कि लोअर का कब आएगा, वो भी अभी कुछ भी कहना मुश्किल है क्योंकि जैसे आप अभी जैसे यूपी एडेड की वैकेंसी आई हुई है, ठीक है, यूपी एडेड में क्लर्क की जो वैकेंसी है इसका दिसंबर में, लास्ट ईयर दिसंबर में ही ये लग रहा था कि बस यूपी एडेड वाली वैकेंसी तो जो है वो 1-2 महीने में चुनाव से पहले ही करा ली जाएगी। उसके इतने ज़्यादा अपडेट्स आ रहे थे पेपर में, हर चैनल वाले सब लोग ये कह दिए थे कि 1-2 महीने में करा ली जाएगी, लेकिन देखिए अब जाके वो वैकेंसी आई है। तो इसलिए लोअर पीसेस का अभी कुछ भी कह पाना मुश्किल है, ठीक है। दूसरी बात जो इसमें कंफ्यूजन लोगों को रहता है वो ये है कि आरओ का पद ज़्यादा महत्वपूर्ण है या लोअर का पद ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो अगर इसमें हम बात करें, इन दोनों में एक तुलनात्मक अध्ययन कोशिश करें कि तुलनात्मक अध्ययन कर सकें, तो उसमें देखने पे देखिए आरओ की जो है, आरओ की हमने पहले भी एक वीडियो के माध्यम से ये समझा रखा है कि आरओ का पद जो है वो कितना आकर्षक है और आरओ 2022 जो है वो कितना बेहतरीन मौका है। अगर आप वो वीडियो ना देखें हो तो आप इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस चैनल के आपको वो वीडियो मिल जाएगा, ठीक है। और उसमें हमने यही बातें बताई हैं बेसिकली, और डिटेल में बताइए पर संक्षेप में आपको बता दे रहे हैं कि यहाँ आरओ का जो है, आरओ में देखिए जो वेतन होगा वो लोअर पीसीएस से ज़्यादा होगा, ठीक है। फैसिलिटीज़ जो है वो लोअर पीसीएस से ज़्यादा होंगी, क्यों होंगी वो सब आप उस वीडियो में मिल जाएगा। पर एक जो फैसिलिटीज़ हैं, जो काम का तनाव होता है वो यहाँ पर कम होगा, आराम ज़्यादा होगा। तो ये एक बहुत ही एक सोफिस्टिकेटेड जॉब है, बहुत अच्छी मतलब गुणवत्तापूर्ण जॉब है आरओ की, ठीक है। और लोअर पीसीएस में देखिए सैलरी कम होगी, सुविधाएं भी कम होंगी और वर्क का प्रेशर जो है वो आपके ऊपर काफ़ी ज़्यादा होगा, इधर उधर सीनियर्स और ये सब का प्रेशर भी ज़्यादा होगा। लेकिन साथ में एक बेनिफिट यहाँ पे है और जो बड़ा बेनिफिट है वो ये कि इस पद का पावर जो है वो ज़्यादा रहती है, यानी कि जो आपके पास सत्ता या अथॉरिटी होगी, प्राधिकार जो होंगे आपके, वो ज़्यादा रहते हैं लोअर पीसीएस के पद में। तो इसमें देखिए जो भी पद आपको मिलता है उसमें, तो उसमें जो है आ, आपका सामान्यतः वो आरओ से काफ़ी ज़्यादा रहते हैं आपके शक्तियाँ जो है। तो अब जहाँ पे पावर ज़्यादा रहते हैं वहाँ पे और भी कई सारी चीज़ें ज़्यादा रहती हैं, वो सब आप हमारी बातों समझ ही रहे होंगे, उस पर मुझे ज़्यादा कुछ नहीं बोलना है। बहरहाल दोनों का हमने एक तुलनात्मक अध्ययन कर दिया।
पढ़ाई के लिहाज से भी कि कौन सा जो है आपको पढ़ाई करना चाहिए, किस पर फोकस्ड रहना चाहिए, हमारे ख्याल से आपकी सारी डाउट्स क्लियर हो गई होंगी। और जॉब कौन सी बेहतर है उस पर मैंने आपको दोनों की स्थिति क्लियर कर दी। अब आपको जो भी पसंद हो, ठीक है, वो आप समझ सकते हैं। सारी बातें मैंने कर दी और डायरेक्ट मैं साफ-साफ तो कुछ नहीं उस पर कह पाऊँगा जो जॉब कंडीशंस हैं उन सब के बारे में, लेकिन हाँ, एक मैंने मोटी-मोटी स्थिति आप लोगों के सामने क्लियर कर दी, बाकी आप लोग खुद ही समझदार हैं। चलिए अपने वीडियो को समाप्त करते हैं। आपके ऐसे ही जो कुछ एक और क्वेरीज हैं उनको भी हम लोग एड्रेस करते हुए जल्दी और भी कई सारे वीडियोस लाएंगे छोटे-छोटे, जिसमें आपको ये सारी बातें क्लियर की जा सकें। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।